हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। dps शिक्षक भर्ती 2024 नया विज्ञापन जारी किया गया है, जहां पर सभी पोस्ट आई हैं टीचर्स की PGT, TGT एंड PRT के लिए। सभी राज्यों के कैंडिडेट अगर यहां पर एलिजिबल हैं, सब्जेक्ट है तो बिल्कुल अप्लाई करें। देख लेते हैं, सबसे पहले मेन वेबसाइट पर चलेंगे। दिल्ली पब्लिक स्कूल नोएडा से ये vacancy जारी की गई है। जैसे ही मेन वेबसाइट पर आएंगे तो आप लोगों को एक पेज नजर आएगा वैकेंसीज का, दूसरा पेज जो है admission classes nursery to eighth के लिए। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले हम देख लेते हैं vacancy में कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है किस पोस्ट के लिए। तो Delhi public school Noida sector 30 और वेबसाइट का link जो है यहाँ पर ऊपर दिया गया है। vacancy 2024-25 के नेम से है। पीजीटी में English, maths, physics, chemistry, history, home science, computer science and legal studies की vacancy है। टीजीटी के लिए English, Hindi, maths, physics and chemistry की vacancy है। उसके बाद जो है प्राइमरी के लिए English, Hindi, math, EVS, Spanish, dance, music की vacancy है। पार्ट टाइम स्पोर्ट्स कोचेज की भी vacancy है। स्केटिंग, टेनिस की, taekwondo, karate, chess and shooting, ये गेम्स हैं। तो अब देख लेते हैं क्वालिफिकेशन जो है क्या मांगी गई है। एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ पर मिलेगा, स्कूल की मेन वेबसाइट पर सबसे पहले जाना होगा और ये जो एडवर्टीजमेंट है इसी के ऊपर जो है हमें क्लिक करना होगा। ये एडवर्टीजमेंट आ गई, इसी पर जो है आप लोग क्लिक करेंगे तो ये पेज जो है आपके सामने आएगा। डिटेल में जो है जानकारी यहाँ पर दी गई है, इसे आप पढ़ेंगे। यहाँ पर जो है फॉर्म फिल करने के जो है इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, ठीक है। और फॉर्म आपको कहाँ पर मिलेगा तो यहाँ पर नीचे आपको दिखेगा please click here to get the online application form. तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। तो यहाँ पर जो है किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, PGT, TGT, PRT, part time sport coach या ऑफिस असिस्टेंट। तो इस पर जो है क्लिक करना होगा, यानी ऑनलाइन ही आप लोगों को भरना होगा, ठीक है। बहुत सिंपल है। आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। वर्क एक्सपीरियंस अगर है तो लिखें और नहीं है तो जो है इसको ब्लैंक छोड़ दें, ठीक है। और लास्ट में जो है pay and submit the form. तो यहाँ पर जो है दो सौ रुपये जो है फीस आपकी यहाँ पर लग रही है। Please make payment of an amount 200, ठीक है। तो दो सौ रुपये जो है आपकी यहाँ पर फीस लगेगी और इसके लिए आप लोगों को इसी पर क्लिक करना होगा, pay and submit the form. उसके बाद जो है आप लोगों को शॉर्टलिस्टेड किया जाता है और आप लोगों को इन्फॉर्म किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। आप लोगों को साथ में ये डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, age proof, photograph of applicant, tenth, twelfth, graduation, post graduation अगर पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और बीएड और सीटेट मार्कशीट अगर है तो आप लेकर जाएंगे, ठीक है। अनुभव अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, क्योंकि यहाँ पर अनुभव के लिए जो है कोई भी जो है कंपलसरी ऐसी चीज़ जो है कोई नहीं लिखी गई है। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो इसके लिए जो है यहाँ पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, इस पर आप लोग क्लिक करके और अपना कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये डिटेल में जो है आप लोगों को बता दिया, अगर आप दिल्ली पब्लिक स्कूल सेक्टर 30 नोएडा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करिएगा। एप्लीकेशन फॉर्म भी आप लोगों को यहीं पर मिलेगा। यहाँ पर टू हंड्रेड रुपीज़ जो है आपकी फ़ीस लग रही है, ये ध्यान में रखिएगा। सैलरी जो है काफ़ी अच्छी दी जाती है दिल्ली पब्लिक स्कूल में, आप सभी जानते हैं। पीजीटी के टीचर्स की अगर हम बात करते हैं तो एटी थाउजेंड तक जो है सैलरी यहाँ पर होती है, ठीक है। अब कई कैंडिडेट होते हैं जिनके पास अनुभव ज़्यादा होता है, तो ऐसे में जो है सैलरी अधिक की जाती है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.